YouTube ऐप पर घंटी बजाओ और Khabrain Abhi Tak की हर खबर की अपडेट पाओ।
फरीदाबाद के गाँव अनंगपुर में 1500 गज जमीन को लेकर महिला क्रिकेट टीम की पूर्व कप्तान अंजुम चोपड़ा और उसके पिता समेत 11 लोगों के खिलाफ फरीदाबाद कोर्ट ने नोटिस जारी किया है। उन पर आरोप है कि उन्होंने जमीन पर स्टे होने के बावजूद निर्माण कार्य शुरू करवाया है। शिकायतकर्ता प्रेम कृष्ण आर्य ने फरीदाबाद कोर्ट में दर्ज अपील पर अतिरिक्त सेशन जज राजेश मल्होत्रा ने मामला तलब किया। दरअसल पिछले लंबे समय से प्रेम कृष्ण आर्य और अंजुम चोपड़ा के बीच मालिकाना हक को लेकर जमीन विवाद चल रहा है। कोर्ट ने इन्हें 15 जून को अपना पक्ष रखने को कहा है। गौरतलब है कि अदालत ने पहले ही जमीन पर किसी भी तरह का निर्माण कार्य करने पर रोक लगाई हुई है। उसके बावजूद अंजुम चोपड़ा और उसके परिवार द्वारा निर्माण कार्य कराने की शिकायत के बाद कोर्ट ने अंजुम चोपड़ा सहित उनके परिवार और कुछ अधिकारियों को तलब किया है। तो यहाँ पर 1500 गज जमीन का मामला है, जहाँ पर स्टे लगने के बावजूद अवैध निर्माण करवाया जा रहा था और इसी को लेकर के 11 लोगों को फरीदाबाद कोर्ट में नोटिस भेजा गया है और तलब किया गया है लोगों को। तो अंजुम चोपड़ा और उनके परिवार ने स्टे लगने के बावजूद वहाँ पर अवैध निर्माण कार्य करवाया, जिसको लेकर के शिकायत दर्ज की गई। और यहाँ पर आपको बता दें कि 1500 गज का ये मामला है, 11 लोगों को फरीदाबाद कोर्ट का नोटिस आया है और आज इन्हें 15 जून को अपना पक्ष रखने के लिए कहा है। आज ये अपना पक्ष रखेंगे। देखना होगा कि इस मामले में आगे क्या हो सकता है। तो 1500 गज जमीन का ये मामला है। फरीदाबाद से खबर आपको बता रहे हैं, जहाँ पर अंजुम चोपड़ा और उसके परिवार पर कोर्ट ने उन्हें तलब किया है। 11 लोगों को 11 लोगों के ऊपर ये मामला दर्ज है, नोटिस दिया गया है और आज इन्हें अपना पक्ष रखना होगा। तो गाँव अनंगपुर में 1500 गज जमीन को लेकर महिला क्रिकेट टीम के पूर्व कप्तान अंजुम चोपड़ा और उसके पिता समेत 11 लोगों के खिलाफ फरीदाबाद कोर्ट ने नोटिस जारी किया है। उन पर आरोप है कि उन्होंने जमीन पर स्टे होने के बावजूद निर्माण कार्य शुरू करवाया है।